Hi friends, welcome back to my channel Ankita kitchens. I hope आपको मेरी recipe अच्छी लगती है और अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को like करें, share करें और मेरे चैनल को ज़रूर Subscribe करें। चलिए देखते हैं recipe कैसे रेडी करना है।
हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी और लाजवाब सा मसाला पनीर। इसे बनाने के लिए खड़े मसाले को निकाल लिया है, साथ ही लिया है पनीर। पनीर को क्यूब्स में काट लेंगे। आप इन्हें अपने अनुसार छोटा या बड़ा कट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने इन्हें ऐसे ही करते हुए कट कर लिया है। थोड़े बड़े पीसेस में काटें। आप इन्हें अपने अनुसार छोटा या बड़ा कट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने थोड़े मोटे पीसेस में काटे हैं ताकि देखने में अच्छा लगे और खाने में टेस्ट इसका और ज़्यादा अच्छा लगता है। साथ ही यहाँ ले लिया है खड़े मसाले। खड़े मसाले के बाद मैंने यहाँ ले लिया है प्याज, टमाटर और लहसुन। इन सबको अच्छे से काट लिया है। काटने के बाद एक फ्राई पैन रख देंगे गरम करने के लिए। इसमें डाल देंगे तेल। तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद पनीर को फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ थोड़ा सा कम तेल रखा, आप चाहे तो डीप फ्राई कर सकते हैं। फ्राई करके इन्हें निकाल लेंगे, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का सा सेलो फ्राई कर लेना है। फ्राई करने के बाद इन्हें निकाल लेंगे। निकालने के बाद डाल देंगे यहाँ खड़ा मसाला। खड़े मसाले को डालने के बाद हल्का सा भून लेंगे। भूनने के बाद यहाँ डाल देंगे प्याज। प्याज को हल्का सा भूनेंगे, हल्का सॉफ्ट कर लेना है। साथ ही यहाँ डाल देंगे लहसुन। लहसुन को भी हल्का सा भून लेंगे और लहसुन भूनने के बाद यहाँ डाल देंगे काजू। काजू को यहाँ भून लेंगे। आप अपने अनुसार थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ सात से आठ काजू लिए थे। मैंने यहाँ काजू के टुकड़े का यूज़ किया है। साथ ही यहाँ डाल देंगे टमाटर और टमाटर को डालने के बाद इन्हें दो से चार मिनट हल्का सा सॉफ्ट करेंगे। ये पनीर बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें, आपके घर में भी सबको बेहद पसंद आएगा। इन्हें अच्छे से सॉफ्ट होने के बाद हमने यहाँ डाल दिया यहाँ एक कप पानी। एक कप पानी डाल के इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इन्हें ढक देंगे। दस से पंद्रह मिनट के लिए इन्हें ढक देंगे और ढकने के बाद इन्हें ऐसे ही सॉफ्ट होने देंगे। बीच बीच में इन्हें चेक करते रहेंगे ताकि इसके तले में ना पकड़े और ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। एक बार फिर इन्हें मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे अच्छे से ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद मिक्सी के जार में डाल के इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। हमें इन्हें बिल्कुल बारीक ग्राइंड कर लेना है, बिल्कुल दरदरा नहीं रखना है ताकि इसकी ग्रेवी अच्छी और टेस्टी बने। अगर आप इन्हें बारीक ग्राइंड करते हैं, ग्रेवी बहुत मखमली और टेस्टी बनती है। दूसरी तरफ़ कढ़ाई रख लिया गरम करने के लिए, इसमें तेल डाल के अच्छे से गरम करेंगे। साथ ही डाल देंगे हींग, जीरा, हरी मिर्च और तेज़पात। इन्हें भी हल्का सा भून लेंगे। साथ ही यहाँ डाल देंगे हल्दी पाउडर और काश्मीरी मिर्च। काश्मीरी मिर्च डालने से कलर अच्छे आते हैं। आप जब भी सब्ज़ी बनाते हैं तो काश्मीरी मिर्च तेल में ज़रूर डालें, कलर अच्छा आता है और बहुत ज़्यादा तीखा नहीं होता। साथ ही डाल देंगे ग्राइंड किया हुआ मसाला और डाल के इन्हें ऐसे ही भूनेंगे। इन्हें लगातार चलाते रहेंगे ताकि तले में ना पकड़े और बिल्कुल परफेक्ट अच्छे से भुन जाए। टेस्ट बहुत अच्छे आते हैं। साथ ही यहाँ डाल देंगे मिक्सी में पानी और पानी को भी हल्का सा मिक्स करेंगे। जो मसाले मिक्सी के जार में बचे हैं उन्हें भी डाल देंगे। हमें यहाँ कुछ भी वेस्ट नहीं करना है। अच्छे से मिक्स करते रहेंगे इन्हें। साथ ही यहाँ डाल देंगे सब्जी मसाला। मैंने यहाँ थोड़ा गरम मसाले का यूज किया है।
इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और एक बार फिर इन्हें ऐसे ही चलाते रहेंगे ताकि तले में ना पकड़े और बिल्कुल परफेक्ट बन जाए। साथ ही यहाँ डाल देंगे नमक और नमक डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें इन्हें ऐसे ही चलाते रहना है। इन्हें अच्छे से चलाते रहेंगे। अच्छे से चलाने के बाद यहाँ डाल देंगे क्रीम। क्रीम डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। मैंने यहाँ मार्केट के क्रीम का यूज़ किया, आप चाहे तो घर में दूध की मलाई का यूज़ भी कर सकते हैं, उससे भी टेस्ट अच्छे आते हैं। इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे। साथ ही यहाँ डाल देंगे एक कप पानी। पानी डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी आप अपने अनुसार थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। पानी हल्का सा मिक्स करने के बाद यहाँ डाल देंगे पनीर। पनीर डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ ही यहाँ डाल देंगे खड़े मसाले। मैंने यहाँ खड़े मसाले को अच्छे से बारीक करके डाला है ताकि आपके मुंह में कोई चंक्स ना जाए और टेस्ट बहुत अच्छे आए। साथ ही यहाँ डाल दिया है कस्तूरी मेथी। इन्हें हाथों पे रख के अच्छे से रगड़ते हुए डालें ताकि टेस्ट और इन्हेंस हो जाएगा। अच्छे से मिक्स करेंगे। ढक के इन्हें चार से पाँच मिनट अच्छे से पका लेंगे। आप देख सकते हैं पनीर और ग्रेवी आपस में अच्छे से मिलजुल गया है और इस तरीके से परफेक्ट मसाला पनीर बनके रेडी हो गया है। अगर आपको भी recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। और इसे सर्व करने के लिए ऊपर से डाल देंगे बटर। बटर से टेस्ट और ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। अगर आप इसे स्किप करना चाहते हैं तो बटर को स्किप कर सकते हैं। आप देख सकते हैं परफेक्ट लाजवाब हमारा मसाला पनीर बनके रेडी हो गया। अगर आपके घर कोई गेस्ट आता है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। साथ ही इसके मैंने यहाँ बनाया है पुलाव। पुलाव बनाने के लिए बासमती राइस लिया है। इन्हें अच्छे से धुल लेंगे और हाफ एन आवर के लिए भिगा के रख देंगे ताकि चावल और परफेक्ट बने। धुल के अच्छे से छान लेंगे इसे। आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट अच्छे से धुल गया है। इन्हें छानेंगे और छानने के बाद कुकर रख लिया गर्म करने के लिए। डाल देंगे दो चम्मच घी। घी अच्छे से मेल्ट करेंगे। यहाँ डाल देंगे जीरा, तेज़पात, बड़ी इलायची और छोटी इलायची। डालने के बाद हल्का सा इन्हें भून लेंगे ताकि टेस्ट और अच्छे आए। साथ ही चावल को डाल देंगे और चावल को डालने के बाद दो से तीन मिनट इन्हें भूनेंगे ताकि इसके टेस्ट अच्छे आए और चावल हमारे अच्छे और परफेक्ट बने। आप देख सकते हैं अच्छे से हमने भून लिया है। साथ ही इसमें डाल देंगे पानी। एक कप चावल की मैंने यहाँ दो कप पानी का यूज किया है। साथ ही यहाँ डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक डाल के इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे और इन्हें बंद करके एक बिसल आने तक पका लेंगे। आप देख सकते हैं एक बिसल आग फ्लेम को बंद कर देंगे और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि परफेक्ट चावल बन के रेडी हो गया। आप भी इस तरीके से चावल ट्राई कर सकते हैं। इन्हें फटाफट गर्मा गर्म सर्व करेंगे। मैंने इसे पनीर के साथ सर्व किया है, आप इन्हें किसी सब्जी के साथ भी बना सकते हैं। इस तरीके के आप अपने गेस्ट को सर्व करेंगे, उन्हें बेहद पसंद आएगा। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो प्लीज़ वीडियो को like करें, share करें, चैनल को जरूर Subscribe करें, बेल आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि आने वाली हर recipe की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए।